आज का जो हमारा टॉपिक है वो है हिंदी साहित्य की प्रमुख पत्र पत्रिकाएँ। काफ़ी समय से जो विद्यार्थी हैं इसके बारे में मुझसे कमेंट्स कर रहे थे कि मैम इस पर टॉपिक तैयार करें, कोई सरल सी ट्रिक से हमें इन्हें याद करवाएँ। तो आज मैंने इस टॉपिक को तैयार किया है और यहाँ पर कुछ ट्रिक्स का भी प्रयोग किया है मैंने। आशा करती हूँ कि ये जो ट्रिक्स मैंने काम में ली है वो आप सभी को पसंद भी आएगी और इस वीडियो के लास्ट होते होते ये पत्र पत्रिकाएँ आपको याद भी हो जाएंगी। नमस्कार, मैं पूजा गौतम आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने Suman shri Education चैनल पर। आज हमने हिंदी साहित्य की प्रमुख पत्र पत्रिकाएँ ली है। देखिए, पत्र पत्रिकाएँ बहुत सारी हैं और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक भी है ये। चाहे आप भारतेंदु युग पढ़ें, द्विवेदी युग पढ़ें, छायावाद पढ़ें, सभी में पत्र पत्रिकाएँ आपकी आती हैं। आपने भी कई बार देखा होगा कि एग्ज़ाम्स में चाहे आप जब कई बार सरस्वती से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है तो कभी आपसे मतवाला कि मतवाला का संपादन किसने किया, या फिर भारतेंदु हरिश्चंद्र जी की कौन सी पत्रिकाएं हैं जिनका उन्होंने संपादन किया, तो इनसे संबंधित प्रश्न कई बार पूछे जाते हैं और काफ़ी विद्यार्थियों की समस्याएं रहती है कि ये जल्दी से आपको याद नहीं होते। तो आज मैंने जो तरीका लिया है उससे मुझे पूरा विश्वास है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको ये जो पत्र पत्रिकाएँ हैं और जो ये समस्याएं होती है विद्यार्थियों में कि ये आपको जल्दी से याद नहीं होते, वो समस्याएं आपकी नहीं रहेगी। तो आइए शुरू करते हैं। आज का जो हमारा पहला समाचार पत्र है वो है उदंत मार्तंड। उदंत मार्तंड का संपादन किया था पंडित जुगल किशोर जी ने और इसका प्रकाशन किया 1826 ईस्वी में। कलकत्ता से निकलता था ये, साप्ताहिक पत्र था। जैसा कि आप सभी को पता है, हिंदी का पहला समाचार पत्र था ये और इसका प्रकाशन हुआ 30 मई 1826 को। इसी वजह से 30 मई को राष्ट्रीय हिंदी पत्रकारिता दिवस मनाया जाता है। तो यदि आपसे प्रश्न पूछा जाए कि राष्ट्रीय हिंदी पत्रकारिता दिवस कब मनाया जाता है तो आपका उत्तर होगा 30 मई को। तो उदंत मार्तंड हिंदी का पहला समाचार पत्र, संपादन किसने किया? पंडित जुगल किशोर जी ने। कहाँ से? कोलकाता से। किस तरीका का पत्र था ये? साप्ताहिक। अगला जो हमारा समाचार पत्र है, यानी जो हमारा पत्र है वो है बंगदूत। बंगदूत का संपादन किया था राजाराम मोहनराय ने। कोलकाता से प्रकाशित होता था, साप्ताहिक पत्र था और इसका प्रकाशन हुआ अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। यहाँ पर मैंने कुछ ट्रिक्स का प्रयोग किया है। जिन विद्यार्थियों को लगता है कि उन्हें ट्रिक से याद करना है वो ट्रिक से याद कर सकते हैं, और जिन्हें लगता है कि बिल्कुल सामान्य तरीके से हमें तो याद करना है, जैसा हम पहले से करते आ रहे हैं उन्हीं तरीके से हमको पढ़ना है, तो उस तरीके से पढ़ सकते हैं। जैसा आपकी इच्छा हो, जैसी आपकी खुशी हो, उस तरीके से आप पढ़ सकते हैं। आप पर किसी प्रकार की कोई बंदिश नहीं है।
तो यहाँ पर हमने जो ट्रिक बनाई है वो है राजा राम सा दूत कल आया। इस ट्रिक से आपको ये सारी चीज़ें एक साथ याद होगी। क्या क्या याद होगा देखिए, इसमें आपको संपादन किसने किया वो याद होगा, साथ ही ये किस प्रकार की पत्रिका है वो याद रहेगी, पत्रिका का नाम और ये कहाँ से प्रकाशित होती थी वो, ये सारी चीज़ आपको एक अकेली इस छोटी सी लाइन से याद होगी। राजा राम सा दूत कल आया, राजा राम मोहन राय सा कोई दूत है जो कब आया? कल आया। तो राजा राम से आप याद रखेंगे राजा राम मोहन राय, सा से साप्ताहिक पत्र, दूत से बंगदूत आपका पत्र हो गया, कल से ये कोलकाता से प्रकाशित होती थी। तो राजा राम सा दूत कल आया। तो यदि प्रश्न पूछा जाए कि बंगदूत कहाँ से प्रकाशित होती थी? कोलकाता से। ये किस प्रकार की पत्रिका थी या किस प्रकार का पत्र था? तो यह है साप्ताहिक पत्र। संपादन किसने किया? राजा राम मोहन राय ने। कब किया? अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। अगला जो हमारा पत्र है वो है बनारस अखबार। बनारस अखबार 1845 ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ और इसका संपादन किया राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ने। बनारस से निकलता था ये, वाराणसी साप्ताहिक पत्र है और इसे भी आप याद रखें एक छोटी सी लाइन से, और लाइन है हमारी राजा शिवसा बना। कौन बना शिवसा? राजा शिवसा बना। राजा बना शिवसा, यानी कि कोई राजा था, उसने क्या किया कि अभिनय किया और उस अभिनय में वो किसका पात्र बना? शिव का, यानी शिव का पात्र बना। तो हमने कहा कि राजा शिवसा बना। तो राजा शिव, इससे आपको याद रखना है जिसने इसका संपादन किया, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ने। सा से ये साप्ताहिक पत्र हो गया, बना से बनारस। तो इस छोटी सी लाइन से आपको सारी चीज़ें याद हो गई, यानी राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद ने बनारस अखबार का संपादन किया, जो कैसा अखबार था? साप्ताहिक। कहाँ से प्रकाशित होता था? बनारस से। तो बना से आप दो चीज़ भी याद रख सकते हैं, एक बनारस अखबार और एक बनारस से ये प्रकाशित होता था। दूसरी मुख्य चीज़ इसकी ये है, यानी ध्यान देने वाली बात यह है कि जो बनारस अखबार था वो हिंदी प्रदेश का पहला समाचार पत्र था, जो किस प्रकार का था? साप्ताहिक। हिंदी प्रदेश का पहला समाचार पत्र जो कि कैसा था? साप्ताहिक। तो प्रश्न पूछा जाए हिंदी प्रदेश का पहला समाचार पत्र कौन सा था, तो वो था आपका बनारस अखबार। किसने संपादन किया? राजा शिवप्रसाद सितारे हिंद ने। कहाँ से प्रकाशित होता था? बनारस से। किस प्रकार का था? साप्ताहिक था। अगला हमारा जो समाचार पत्र है वो है समाचार सुधा वर्षण। इसका प्रकाशन हुआ अठारह सौ चौवन ईस्वी में। श्याम सुंदर सेन ने इसका संपादन किया। कलकत्ता से प्रकाशित होता था और दैनिक समाचार पत्र था ये, यानी जो ये पत्र था वो किस प्रकार का था? दैनिक। हिंदी का प्रथम दैनिक समाचार पत्र कौन सा होगा? समाचार सुधा वर्षण। तो याद रखिएगा, हिंदी का प्रथम दैनिक समाचार पत्र कौन सा हुआ? समाचार सुधा वर्षण। वहीं हिंदी प्रदेश से निकलने वाला पहला समाचार पत्र कौन सा है? तो बनारस अखबार।
अगला हमारा जो पत्र है वो है प्रजाहितैषी। प्रजाहितैषी 1855 ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ और इसका संपादन किया राजा लक्ष्मण सिंह जी ने। आगरा से ये प्रकाशित होता था। तो इसे याद रखें, प्रजाहित में लक्ष्मण आगे। प्रजाहित में कौन आगे आया? लक्ष्मण आगे आया। तो प्रजाहित में लक्ष्मण आगे। प्रजाहित से प्रजाहितैषी याद रहेगा, लक्ष्मण से राजा लक्ष्मण सिंह और आगे से यह आगरा से प्रकाशित होता था। अगला हमारा जो समाचार पत्र है हमारा पत्रिका, वो है ज्ञान प्रदायिनी। ज्ञान प्रदायिनी पत्रिका, इसका प्रकाशन हुआ अठारह या सड़सठ ईस्वी में। इसका संपादन किया बाबू नवीन चंद्र ने। ये प्रकाशित होता था लाहौर से और ये एक मासिक पत्रिका थी। तो इस पत्रिका का संपादन किसने किया? बाबू नवीन चंद्र ने। कहाँ से किया? लाहौर से किया। किस प्रकार की पत्रिका थी ये? मासिक पत्रिका। और पत्रिका का नाम है ज्ञान प्रदायिनी। तो इसे याद रखें आप इस ट्रिक से। नवीन ज्ञान प्रदायिनी माँ लाहौरी। तो माँ लाहौरी कैसा ज्ञान प्रदान करती है? बिल्कुल नवीन, यानी नया। तो नवीन ज्ञान प्रदायिनी माँ लाहौरी। तो नवीन से बाबू नवीन चंद्र, ज्ञान प्रदायिनी पत्रिका हो गई, माँ से ये मासिक पत्रिका है और लाहौरी से याद रखिए ये लाहौर से प्रकाशित होती थी। तो कोई भी प्रश्न कैसे भी पूछा जाए आपसे, इस ट्रिक से आप उसका आंसर दे सकते हैं। अगला है हमारा जो अगली पत्रिका है हमारी, वो है कवि वचन सुधा। यहाँ पर हम मैंने भारतेंदु जी की सभी पत्रिकाओं को एक साथ लिया है। इनमें इनकी पहली पत्रिका है अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में प्रकाशित हुई कवि वचन सुधा। अठारह सौ तिहत्तर ईस्वी में हरिश्चंद्र मैगजीन, जिसका दूसरा नाम है हरिश्चंद्र चंद्रिका। अगली पत्रिका है भारतेंदु जी की बालाबोधनी, ये अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में प्रकाशित हुई। तीनों ही पत्रिकाएं बनारस से प्रकाशित होती थी। कवि वचन सुधा मासिक, पाक्षिक और साप्ताहिक थी, जबकि हरिश्चंद्र मैगजीन मासिक और बालाबोधनी भी मासिक थी। याद रखिएगा, हरिश्चंद्र मैगजीन का बाद में नाम बदल कर कर दिया था हरिश्चंद्र चंद्रिका, आप सभी को पता होगा। साथ ही एक चीज़ और मैं कहना चाहूँगी यहाँ पर कि ये जितनी भी हम पत्रिकाएं पढ़ रहे हैं उनमें आपको ढंग से पढ़ना होगा, क्योंकि कई बार इनमें से पूछा जा चुका है प्रश्न। तो इसलिए आपको ध्यान रखना होगा कि कौन सी पत्रिका का संपादन किसने किया, कहाँ से किया, किस प्रकार की ये पत्रिका है। साथ ही एक और मैं आपको बताना चाहूँगी या जानकारी देना चाहूँगी कि जो कवि वचन सुधा पत्रिका थी उसकी लेख शैली इतनी ज़्यादा अच्छी थी कि उससे प्रभावित होकर के पंडित गोपीनाथ जी ने एक पत्र निकाला और उस पत्र का नाम था मित्र विलास। तो अगर प्रश्न पूछा जाए कि कवि वचन सुधा की लेख शैली से प्रभावित होकर कौन सा पत्र निकाला गया, तो वो था मित्र विलास। पंडित गोपीनाथ जी ने इसको निकाला और इसका संपादन किया कन्हैया लाल जी ने। ये भी लाहौर से ही प्रकाशित होती थी मित्र विलास।
तो यहाँ पर एक जानकारी थी, अगर मान लीजिए इस तरीके का कोई प्रश्न पूछा जाता है तो आपको ध्यान रहे। तो हमने भारतेंदु जी की तीनों पत्रिकाओं के बारे में पढ़ा, कवि वचन सुधा, हरिश्चंद्र मैगजीन, बालाबोधिनी। तीनों ही कहाँ से प्रकाशित होती थी? बनारस से। और तीनों का ही संपादन किसने किया? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने। हरिश्चंद्र मैगजीन यानी कि जो हरिश्चंद्र चंद्रिका पत्रिका थी उसके बारे में आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि हिंदी गद्य का ठीक परिष्कृत रूप पहले पहल इसी चंद्रिका में प्रकट हुआ। तो ये जो कोटेशन है, अगर कहीं कभी आपके एग्जाम्स में आए या हो सकता है आ चुका हो, तो आप ध्यान रखिएगा कि किसने कहा। हम सभी जानते हैं कि भारतेंदु जी हिंदी गद्य के जनक हैं और इसी के बारे में रामचंद्र जी ने उल्लेख किया है और उल्लेख किया है इनकी जो हरिश्चंद्र चंद्रिका है उस पत्रिका के बारे में कि हिंदी गद्य का ठीक परिष्कृत रूप पहले पहल किस पत्रिका में हुआ, तो ये हुआ हरिश्चंद्र चंद्रिका में। बालाबोधिनी पत्रिका ये स्त्री शिक्षा से संबंधित थी। अगली जो चीज़ है वो है इसकी ट्रिक कि हम इन तीनों पत्र पत्रिकाओं को कैसे याद रखेंगे कि ये भारतेंदु जी की हैं। वैसे तो काफ़ी विद्यार्थियों को ये याद होगी क्योंकि कई बार एग्जाम्स में पूछी भी जा चुकी हैं। तो यहाँ पर इस ट्रिक से आप याद रख सकते हैं, भारत कवि की हरिबाला। किससे याद रखेंगे? भारत कवि की हरिबाला। तो भारत से भारतेंदु हरिश्चंद्र हो गए जिन्होंने इसका संपादन किया। कवि से कवि वचन सुधा, हरि से हरिश्चंद्र मैगजीन या फिर हरिश्चंद्र चंद्रिका, बाला से बालाबोधिनी। तो ये तीनों पत्र पत्रिकाएं, तीनों पत्रिकाएं आपकी हो गई भारतेंदु जी की। अगली हमारी अगली जो पत्रिका है वो है हिंदी प्रदीप। इसका प्रकाशन हुआ 1877 ईस्वी में। पं बालकृष्ण भट्ट ने इसका संपादन किया। इलाहाबाद से ये प्रकाशित होती थी, यानी कि प्रयाग से, और ये एक मासिक पत्रिका है। अब आप इसको कैसे याद रखेंगे? तो हमारी वही ट्रिक इसमें काम करेगी ताकि आप इसे भूले नहीं कि ये मासिक है कि ये साप्ताहिक पत्रिका है। तो बाल प्रदीप की ईला मासी, किससे याद रखेंगे? बाल प्रदीप की ईला मासी। बाल से बालकृष्ण भट्ट जिन्होंने इसका संपादन किया, प्रदीप से हिंदी पर प्रदीप, ईला से इलाहाबाद, मासी से मासिक पत्रिका। तो इससे आपको याद रहेगी इस छोटी सी ट्रिक से, बाल प्रदीप की ईला मासी, यानी बालकृष्ण भट्ट ने हिंदी प्रदीप का संपादन किया। और ये कहाँ से प्रकाशित हुई? इलाहाबाद से। कैसी पत्रिका थी? मासिक। और कब हुई? 1877 ईस्वी में। अगली जो हमारी पत्रिका है, जो हमारा पत्र है, वो है उचित वक्ता। 1878 ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ और इसका संपादन किया दुर्गा प्रसाद मिश्र ने। ये कोलकाता से प्रकाशित होती थी, साप्ताहिक पत्र है ये भी। और आप इसको याद रखेंगे इस ट्रिक से, कल उचित वक्ता दुर्गा सप्तशती पढ़ेगा। देखिए, जब भी हम दुर्गा जी के पाठ पढ़वाते हैं या पढ़ते हैं तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी विशेष चीज़ उसमें यह होती है कि सभी उसका शुद्ध उच्चारण करें, यानी जो भी शुद्ध उचित ढंग से जो बोलता है उसी से ही इसका इनका पाठ करवाया जाता है।
तो उसी प्रकार से हमने भी पाठ रखा और उसके लिए हमने भी एक उचित वक्ता को बुलाया। तो वो वक्ता कब आएगा? कल। तो कल उचित वक्ता दुर्गा सप्तशती पढ़ेगा। तो यहाँ से आप याद रखेंगे, कल से ये कोलकाता से प्रकाशित होती थी। पत्रिका या पत्र का जो नाम है वो क्या है? उचित वक्ता। दुर्गा दुर्गा प्रसाद मिश्र ने इसका संपादन किया। सप्त से होता है सात, तो सात सप्त से आप रखें साप्ताहिक। तो इस तरीके से आप इस छोटी सी ट्रिक से आप याद रखेंगे कि कल उचित वक्ता दुर्गा सप्तशती पढ़ेगा। तो आपकी ये पत्रिका हो गई उचित वक्ता, साप्ताहिक है, कोलकाता से प्रकाशित होती थी और दुर्गा प्रसाद मिश्र ने इसका संपादन किया 1878 ईस्वी में। अगली जो, अगला जो हमारा पत्र है वो है सार सुधा निधि। अठारह ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ। सदानंद मिश्र ने इसका संपादन किया कोलकाता से, साप्ताहिक। तो इसे याद रखें, सार सुधा सदा आनंद देता है। सार सुधा क्या देता है? सदा ही आनंद। तो सार सुधा निधि सदानंद मिश्र की हो गई, कोलकाता से ये प्रकाशित होती थी, साप्ताहिक पत्र है। अगला जो है हमारा वो है आनंद कादम्बिनी। आनंद कादम्बिनी पत्र अठारह सौ इक्यासी ईस्वी में प्रकाशित हुआ। बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन जी ने इसका संपादन किया। मिर्जापुर से निकलता था ये मासिक पत्र है। तो इसको याद रखें, मिर्ज़ा बद्री की आनंदी माँ। क्या याद रखना है? सिर्फ इतनी सी लाइन आपको याद रखनी है, मिर्ज़ा बद्री की आनंदी माँ। तो मिर्ज़ा से, मिर्ज़ापुर से ये प्रकाशित होती थी। बद्री से बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, आनंदी से आनंद कादम्बिनी और माँ से मासिक पत्रिका है ये। प्रेमघन जी की एक और पत्रिका थी नागरी नीरद, ये भी मिर्जापुर से ही प्रकाशित होती थी, लेकिन हमने यहाँ बात करी है सिर्फ आनंद कादम्बिनी की। तो ये कहाँ से प्रकाशित होती थी? मिर्जापुर से। कैसी पत्रिका थी? मासिक। और किसने इसका संपादन किया? तो प्रेमघन जी ने। अगली जो हमारी पत्रिका है वो है भारतेंदु। भारतेंदु पत्रिका का संपादन किया राधाचरण गोस्वामी जी ने और ये प्रकाशित होती थी वृंदावन से। अठारह सौ चौरासी ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ। इसे तो बहुत ही सरल है याद रखना, अगर आप ट्रिक भी ना याद रखें तो भी। देखिए, राधा जी जो हैं उनका नाम वृंदावन में बहुत आदर से लिया जाता है और कहा भी जाता है राधा राधा जप्पो चले आएंगे बिहारी, और वहाँ पर सभी राधे राधे ही बोलते हैं। तो वृंदावन से प्रकाशित होती थी ये पत्रिका भारतेंदु, इसका संपादन किया राधाचरण गोस्वामी जी ने। फिर भी अगर आप याद रखें तो इससे याद रख सकते हैं, भारत की राधा वृंदावन में। तो भारत से बनेगी हमारी भारतेंदु पत्रिका, संपादन किया राधाचरण गोस्वामी जी ने और ये निकलती थी वृंदावन से। देखिए, भारतेंदु जी की जितनी भी पत्रिकाएं थी वो बनारस से निकली थी और भारतेंदु नाम से जो पत्रिका है वो निकली वृंदावन से। इसे थोड़ा सा ध्यान रखिएगा।
अगली जो हमारी पत्रिका है वो है ब्राह्मण। बहुत ज़्यादा इससे संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं ब्राह्मण से। अट्ठारह ईस्वी में इसका प्रकाशन हुआ और इसका संपादन किया प्रताप नारायण मिश्र ने। कानपुर से ये प्रकाशित होती थी और मासिक पत्रिका है। तो आप इसे याद रखें, प्रतापी ब्राह्मण की कानपुरी माँ। देखिए, ये जो ट्रिक्स होती है वो सिर्फ आपको याद करने के लिए होती है, तो इनका कोई अन्यथा आप अर्थ ना निकालें, क्योंकि सिर्फ ये आपको याद करवाने के लिए हैं। तो इसे हम याद रखेंगे, प्रतापी ब्राह्मण की कानपुरी माँ। तो प्रतापी से प्रताप नारायण मिश्र, ब्राह्मण पत्रिका हो गई हमारी, कानपुरी कानपुर से प्रकाशित होती थी और ये मासिक पत्रिका है। तो आपको इससे ये याद रहेंगी कि ये कौन से प्रकार की है, कहाँ से प्रकाशित हुई, ये सारी चीज़ें आपको इस ट्रिक से याद रहेगी। दूसरी चीज़, इसमें एक कोटेशन भी है, यानी जो हमारे प्रताप नारायण मिश्र जी हैं, उन्होंने ब्राह्मण पत्रिका का संपादन किया और इस ब्राह्मण पत्रिका में एक पंक्ति लिखी है, आठ मास बीते जजमान अब तो करो दक्षिणादान। उस समय जब ये पत्रिकाएं निकलती थी, पत्र पत्रिकाएं निकलती थी, तो इनके संपादक जो थे उनको बहुत ही ज़्यादा आर्थिक परिस्थितियों का सामना करना पड़ता था, जल्दी से पैसे नहीं मिल पाते थे। तो इसी का उल्लेख इन्होंने यहाँ किया है कि कई बार ब्राह्मण पत्रिका से के लिए जब ग्राहकों से चंदा लेते थे तो वो टाइम से पैसे नहीं देते थे, तो उसी का बात का इन्होंने उल्लेख किया है यहाँ इस ब्राह्मण पत्रिका में। तो अगर आपसे पूछा जाए कि ये उल्लेख किस पत्रिका के अंदर किया गया है तो आप ध्यान रखिएगा ब्राह्मण पत्रिका के अंदर किया गया है। क्या कहा गया है? आठ मास बीते जजमान अब तो करो दक्षिणादान। तो ध्यान रखिएगा इस चीज़ को। और आज हमने इसमें जो पत्र पत्रिकाएँ हैं, कुछ प्रमुख पत्र पत्रिकाओं के बारे में पढ़ा जो ज़्यादातर एग्जाम्स में पूछी जाती है और इन्हें बहुत ही सरल ट्रिक से पढ़ा। देखिए, ये जो पत्र पत्रिकाएँ होती थी उनका उद्देश्य होता था जनता के जागरण और सुधार की भावना उत्पन्न करना, या ना यानी कि जनता को जागृत करना, उस समय की घटनाओं से परिचित करवाना, ये इनका उद्देश्य था। तो आज के इस वीडियो में हमने देखा कि कुछ पत्र पत्रिकाओं के बारे में पढ़ा जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सभी एग्जाम्स में आती है। और मैं आशा करती हूँ कि आपको ये बहुत जल्दी से सरलता से याद भी हो गई होंगी। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, अगर आपको पसंद आई ये ट्रिक्स, तो आप लाइक ज़रूर करें, साथ ही अपने मित्रों के साथ भी इन्हें शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।